नमस्कार, आप देख रहे हैं rabg live और मैं हूं आपके साथ nupur_sharma। Bihar को भाजपा मुक्त करने के लिए JDU ने भले ही राजद के साथ गठबंधन कर लिया हो, पर इस गठबंधन की गांठ इतनी कमजोर नजर आ रही है कि ऐसा लगता है कि bihar में कभी भी यह नया गठबंधन बिखर सकता है। सबसे पहले तो राजद ने विधानसभा उपचुनावों में JDU की मांग को पूरी तरह से दरकिनार करते हुए एक भी सीट नहीं दिया, तो वहीं JDU ने भी इसका बदला लेते हुए एक तरह से विधानसभा उपचुनावों से किनारा कर लिया। इसको लेकर मतभेद अभी भी खत्म नहीं हुआ था कि JDU ने फिर से राजद के जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया है। दरअसल JDU के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रोफेसर नवीन कुमार आर्य को अति पिछड़े वर्गों के लिए राज्य आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं JDU के प्रदेश प्रवक्ता अरविंद निषाद, मुंगेर के पूर्व जिला JDU अध्यक्ष ज्ञानचंद पटेल और राजद नेता व कटिहार के पूर्व जिलाध्यक्ष तारकेश्वर ठाकुर को राज्य आयोग का सदस्य बनाया गया है। इसको लेकर महागठबंधन के सबसे बड़े घटक दल राजद के अंदर नाराजगी देखी जा रही है। राजद ने आरोप लगाया है कि इस आयोग में उसे जगह नहीं मिली है। साथ ही यह भी कहा कि महागठबंधन सरकार में दो आयोग का गठन हुआ है, किसी में भी राजद को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिला। आपको बताते चलें कि राजद नेता प्रोफेसर रामबली चंद्रवंशी ने कहा कि महागठबंधन की सरकार में राजद एक बड़ी पार्टी है। उन्होंने कहा कि अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष जब JDU से बन चुके थे तो अभी जो अति पिछड़ा वर्गों के लिए आयोग का गठन हुआ उसका अध्यक्ष राजद से होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। राजद नेता ने कहा कि हम इस बात को पार्टी के आला नेतृत्व तक पहुंचाएंगे। यहाँ आपको यह भी बताते चले, पटना उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में राज्य सरकार द्वारा स्थानीय निकाय चुनाव में अति पिछड़ा वर्गों को आरक्षण की दिए जाने को लेकर इस आयोग का गठन किया गया। वैसे यह मामला भले ही छोटा नजर आ रहा हो, पर राजद ने इस मामले को काफी गंभीरता से लिया है। राजनीतिक जानकारों का यह अनुमान है कि प्रदेश में इस वक्त विधानसभा उपचुनाव हो रहा है और इसमें राजद पूरी ताकत के साथ चुनावी मैदान में है, इसलिए चुनावों तक भले ही राजद शांत रहे, पर चुनाव खत्म होते ही राजद सख्ती से JDU पर दबाव बना सकते हैं। खैर, भविष्य के गर्भ में क्या छुपा है वो आने वाला वक्त बताएगा, पर फिलहाल राजद और JDU में दूरी साफ देखी जा सकती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बने रहे हमारे चैनल rabg live के साथ। धन्यवाद।